लेटेस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को, दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट कबरे सबसे पहले प्राचीन समय से ही लोग कुट्टों का रोना भविशे में होने वाली घटना का संकेत माना करते थे उनका विश्वास इतना पका था कि विज्ञानिकों को भी कुट्टों पर शोद करना पढ़ा और आज मैं आपको कुट्टों के रोने के दो कारण बताऊंगा एक विज्ञ विज्ञानिकारण और दूसरा इंसानों का विश्वास कुट्टों के रोने का विज्ञानिकारण विज्ञान हमेशा से ही चम्तकारी विश्वास को ठुकराता आ रहा है लेकिन ऐसा कई बार हुआ है जहां विज्ञान भी फेल हो गया विज्ञान की माने तो कुट्टों क रोना बहुत ही नार्मल है जैसे सभी जीव किसी दुख या दर्द से गुजरते हैं वैसे ही कुत्ते भी अपने किसी दुख के चलते रोते हैं लेकिन कुत्तों का रोना बाकियों के जीव से काफी अलग है इसलिए लोग इनके रोने का अलग-अलग मतलब निकालते हैं ऐसा कुछ विशे शग्यों का मानना ये भी है कि प्राचीन समय से ही लोग कुद्टों का रोना भवशे में होने वाली किसी प्राक्रितिक आपदा या घटना से जोड़ कर देखते हैं लोगों का ऐसा विश्वास है कि कुट्टों को सुनामी और भूकम जैसी प्राक्रितिक आपदा का पता पहले से ही चल जाता है जिससे कुट्टे दूसरों को भी आगाह करने के लिए और उस होते हैं लोगों का ये भी कहना है कि कुट्टे अधिक तर रात में ही रोते हैं क्योंकि उन्हें किसी नकारत्मक शक्ति का आभास हो जाता है